Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ स्वीट कॉर्न का बहुत ही मज़ेदार और यूनिक नाश्ते की रेसिपी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए देखते हैं ये रेसिपी। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में मैंने यहाँ पर एक कप के करीब स्वीट कॉर्न लिया है और इसे हम तीन से चार मिनट के करीब पहले बॉईल करेंगे। तो एक गिलास मैंने पानी डाला है और इसे तीन से चार मिनट मैं कवर करके बॉईल कर लेती हूँ। तो तीन से चार मिनट के बाद जो है स्वीट कॉर्न हमारे बॉईल हो चुके हैं और इसके बाद इसे छलनी में डाल के हम ठंडा कर लेंगे। तब तक हम बाकी तैयारियां करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बोल ले लिया है और इसमें डालेंगे काफ़ी सारी सब्जियाँ बारीक कटी हुई। तो यहाँ पर ये मैंने सब्जियाँ डाल दी, साथ में यहाँ पर प्याज डाल दिया है बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च डाल दी है और थोड़ी सी यहाँ पर मैंने हरा धनिया और हरी मिर्च डाली है, साथ ही में यहाँ पर मैंने पनीर डाल दिया है। तो सभी चीज़ें आधा आधा कप के करीब मैंने यहाँ पर ली हैं और साथ में यहाँ पर मैंने एक चीज़ डाला है। चीज़ क्यूब को मैंने ग्रेट करके डाल दिया। आप चाहे तो कोई भी चीज़ डाल सकते हैं और जितना भी डालना चाहे उतना डाल सकते हैं या इसके बिना भी बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब ब्रेड क्रम डाले हैं और चार चम्मच यहाँ पर डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर, जिससे कि बहुत अच्छी बाइंडिंग आएगी। और जो हमारे ये स्वीट कॉर्न थे अच्छे से ठंडे हो गए हैं। ठंडे होने के बाद इसे मैं चॉप कर लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने चॉपर में डाल के चॉप कर लिया। आप चाहें तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं और इसे भी मैंने पूरा इसमें डाल दिया है। तो ये स्वीट कॉर्न का नाश्ता है, तो इस तरीके से मैं यहाँ पर स्वीट कॉर्न का यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ बॉयल आलू। तो आधा कप के करीब यहाँ पर मैं बॉयल आलू डाल रही हूँ, जिससे कि बाइंडिंग अच्छी आएगी। तो सभी चीज़ें मिला के बहुत अच्छी सी बाइंडिंग होगी। तो इतनी सारी चीज़ें इसमें मैंने यहाँ पर डाल दी है। और इसके बाद कुछ डालेंगे इसमें मसाले। तो यहाँ पर डाल दिया है मैंने नमक स्वाद के अनुसार, चिली फ्लेक्स डाल देंगे यहाँ पर। आप चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर मैं आधा चम्मच के करीब डाल रही हूँ अरिगेनो, आप मिक्स हर्ब डाल सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर आधा चम्मच के करीब। और साथ में यहाँ पर डाल रही हूँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, बहुत अच्छा कलर आएगा। और इसके साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच चाट मसाला। सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर डाल दी है और इसे अच्छे से मिला देंगे, जिससे कि बिल्कुल डो की फॉर्म में आ जाएगा ये और आराम से मिक्स हो जाएगा। अलग से हमें पानी वगैरह कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसे स्पून से मिला रही हूँ, लेकिन अब इसे हाथों से मिला लेती हूँ, तभी ये डो की फॉर्म में प्रॉपर तैयार हो पाएगा। तो इस तरीके से ये मिक्सचर हमारा तैयार हो गया, आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है और बाइंडिंग के फॉर्म में भी आ गया है। इसके बाद यहाँ पर हम एक घोल तैयार करेंगे, स्लरी तैयार करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने चार से पाँच चम्मच मैदा ले लिया है। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इस तरीके का हम घोल बना लेंगे। तो थिकनेस बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है इसे। इस तरीके का हमें घोल बनाना है। घोल तैयार होने के बाद जो हमारा मिक्सचर है वो भी तैयार हो गया है। और साथ ही साथ मैंने लिया लिया है चार ब्रेड को मैंने ब्रेड क्रम बना के पहले से रख लिया था, तो वो ले लिया है। और हम इस तरीके से हम इसके छोटे छोटे से बॉल बनाएंगे। तो मैं एक इस तरीके से छोटी सी कटोरी में डाल के इसे नाप लेती हूँ। तो ऐसे करने से जो बॉल हैं सारे बॉल इक्वली बनेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने एक बॉल बना के तैयार कर लिया है और इसी तरीके से मैं सभी बना लेती हूँ। बहुत ही आसानी से तैयार हो जा रहे हैं। अगर ये मिक्सचर हाथों पे चिपकता है तो हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लें, जिसकी वजह से ये हाथों पे नहीं चिपकेगा। और इस तरीके से मैं इसे तैयार कर लेती हूँ। यहाँ पर आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं, आप इसे किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं, आराम से तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर ये दूसरा मैंने बना लिया है, तो सभी को इसी तरीके से मैं बॉल बना के तैयार कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से ये बॉल बिल्कुल क्लीन से बॉल बन के तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से पूरे मिक्सचर से मैं बॉल बना के तैयार कर लेती हूँ। तो सारे बॉल यहाँ पर बन के तैयार हो गए हैं। तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है इनके ऊपर। तो ये बहुत ज़्यादा कलरफुल से हमारे बॉल तैयार हो गए हैं। और अब इन पे करेंगे हम कोटिंग, क्योंकि इसे हम ऐसे फ्राई नहीं कर सकते हैं। अब इन पे कोटिंग करेंगे जिससे कि जो ये नाश्ता है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हमने घोल बना के रखा था इसमें एक एक करके बॉल को डिप करते जाएंगे और जो ब्रेड क्रम मैंने बना के रखे हैं चार ब्रेड से, उसे हम कोट करते जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ब्रेड क्रम बना लिया है, ग्राइंड ग्राइंडिंग जार में डाल के आराम से बन जाता है ये। और इसके बाद ये मैं इसे कोट कर लेती हूँ। तो कोटिंग भी बहुत आराम से हो जाती है, जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से आपको कोट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं जो स्लरी बनाई है मैंने, बहुत ज़्यादा थिक नहीं है, थोड़ी पतली ही रखी है ताकि बहुत ज़्यादा मैदे का भी यूज़ यहाँ पर ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बॉल है हमारा ये तैयार हो गया है कोट होके। आप चाहें तो इसे सिंगल कोट भी कर सकते हैं, डबल कोट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दोनों करने वाली हूँ। तो यहाँ पर एक को मैं शैलो फ्राई करूँगी और एक को डीप फ्राई करूँगी। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसे कोट कर लिया है। तो सभी बॉल को ऐसे ही मैं कोट करके तैयार कर लेती हूँ। और यहाँ पर जो है सभी बॉल हमारे अच्छे से कोट हो हो गए हैं। मैंने ब्रेड क्रम से भी इसे कोट कर दिया है और देख सकते हैं कि इस तरीके से तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पर कुछ बॉल को मैं डबल कोट करने वाली हूँ, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। अगर आप डबल कोट करते हैं तो जो भी snacks होता है वो बहुत अच्छे से क्रिस्पी बनते हैं और बहुत अच्छे से फ्राई भी होते हैं। तो यहाँ पर छः सात बॉल को मैं डबल कोट करने वाली हूँ। तो जैसे हमने ये रखे हुए हैं सेम, इसे हम दोबारा से डिप करेंगे स्लरी में इस तरीके से और फिर से हम ब्रेड क्रम से कोट कर देंगे। तो इस तरीके से डबल कोट की जो प्रोसेस है वो हो जाएगी। तो मैं छः सात बॉल को इसी तरीके से कोट करके तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर छः सात बॉल में मैंने इस तरीके से डबल कोट कोटिंग कर ली है और सभी को तैयार कर लिया। आप चाहें तो इसे सिंगल भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर दोनों तरीके से आपको बताया कि किस तरीके से करना है। डबल कोट करने से बहुत अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। यहाँ पर जो कुछ बॉल हैं उसे मैं कम तेल में बिल्कुल बनाने वाली हूँ, फ्राई करने वाली हूँ और कुछ को मैं शैलो फ्राई करने वाली हूँ। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इन बॉल को फ्राई करने में कम तेल लगे, इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है ये अप्पम पैन और इसमें मैं बहुत ही थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देती हूँ और ब्रश की हेल्प से इसे थोड़ा सा मैं फैला देती हूँ सारी कैविटी में अच्छे से, ताकि जब हम इसमें बॉल डालें तो चारों तरफ से बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस तरीके से कर दिया। आप चाहें तो यहाँ पर घी बटर जो भी लेना चाहें वो ले सकते हैं।
और एक एक करके जो भी बॉल है मैं इसमें डाल देती हूँ। तो आधे बॉल इसमें फ्राई करेंगे और और आधे बॉल को मैं यहाँ पर शैलो फ्राई करने वाली हूँ। आप चाहे तो डीप फ्राई कर सकते हैं। और अपम पैन में जो बॉल मैं फ्राई कर रही हूँ, इसमें कम तेल लगता है, लेकिन थोड़ा सा फ्राई होने में टाइम लगता है, लेकिन बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाता है ये वाला snacks. तो इस तरीके से आप तैयार कर सकते हैं, चाहे तो आप डीप फ्राई कर लें, चाहे आप इसे शैलो फ्राई कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से पलटते जाना है, ध्यान रखना है इसे, नहीं तो ये जल जाएँगे, एक साइड से कच्चे रह जाएँगे, एक साइड से पक जाएँगे। दूसरी तरफ़ इन बॉल को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल डाल दिया है और तेल मीडियम गर्म हो गया है यहाँ पर और इससे मैं डाल देती हूँ बॉल को। तो छः सात जो भी डबल कोट मैंने बॉल की थी वो ही इसमें डालूँगी ताकि वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अच्छे से जो उसके ऊपर की कोटिंग है, ऊपर की लेयर है, वो पक भी जाए। यहाँ पर मैंने सभी बॉल को यहाँ डाल दिया है कढ़ाई में और इसे भी हम अलटते पलटते रहेंगे जिससे कि बहुत अच्छे से पक जाए। ऐसा ना हो कि एक तरफ़ से कच्ची रह जाए और एक तरफ़ से ही पक जाए। तो इसे दोनों को हमें इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। डीप फ्राई बहुत आराम से हो जाता है, तो इतना ध्यान नहीं देना पड़ता। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है शैलो फ्राई करने के बाद भी। तो इतना ही फ्राई करना है क्योंकि हमें ऊपर की कोटिंग ही ज़्यादा पकानी है। अंदर तो सारी चीज़ें हमने ऐसी डाली हैं कि बहुत हल्के में भी पक जाएगी वो, लेकिन ऊपर जो हमने मैदे की कोटिंग की है और जो ब्रेड क्रम लगाए हैं वो ज़्यादा पकने ज़रूरी है। तो इस तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। और जो हमारे अपम पैन वाले थे वो भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं। साथ ही साथ इसमें हम थोड़ा सा अलग से ऊपर से भी ऑयल डाल देंगे जिससे कि ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी भी हो जाए। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया और थोड़ा सा इसे और पका लेती हूँ। यहाँ पर हमारे अपम पैन वाले जो अप्पे हैं वो भी बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो दोनों तरीके से आप कम तेल में या ज़्यादा तेल में जिस तरीके से बनाना चाहें आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से स्वीट कॉर्न का ये नाश्ता। बहुत ज़्यादा tasty बनता है, क्रिस्पी बनता है। आप इसे धनिया की चटनी के साथ, केचप के साथ, दही के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आने वाला है। और मैं दिखाती हूँ कि अंदर से इसका टेक्सचर कैसा है। तो यहाँ पर जो ये नाश्ता है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है ऊपर से और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बना है। तो ये देखिए, ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से ये नाश्ता। फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, कमेंट करके शेयर कीजिए रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.